जय माता दी दोस्तों। भगवान शिव के गले में लिपटे वासुकी हो या विष्णु की शैया बने शेषनाग, हिंदू धर्म में सर्पों को हमेशा ही अति महत्वपूर्ण माना गया है। हिंदू धर्म में सांपों को मारना पाप माना गया है। सदियों से भारत में नागों को पूजा जाता है। इसी कारण भारत में नागों के कई मुख्य मंदिर भी हैं। भारत देशों में पूजे जाने वाले सर्पों में से मुख्य है शेषनाग, वासुकी, कालिया, मनसा देवी, अनंत, पद्मनाभ, अस्तिका और कुलिका। हर वर्ष Nagpanchami के दिन प्रमुख रूप से सभी सर्प देवता और सर्प देवी की पूजा की जाती है। वैसे तो सभी सर्प मंदिर साल के हर दिन खुले रहते हैं और लगभग हर दिन ही इन मंदिरों में भीड़ लगी होती है। लेकिन उज्जैन में एक मंदिर ऐसा भी है जो साल में केवल Nagpanchami के दिन ही खोला जाता है। आइए जानते हैं क्या है इस मंदिर की कहानी और क्यों खोला जाता है इसे केवल Nagpanchami के दिन। एक बार नागराज तक्षक ने भगवान शिव की कठोर तपस्या की। इस तपस्या से प्रसन्न होकर शिवजी ने नागराज तक्षक को अमरत्व का वरदान दिया। वरदान मिलने के बाद नागराज ने शिवजी से विनती की और उनसे कहा कि शिवजी उन्हें ऐसा आशीर्वाद दें कि वह हमेशा शिवजी के पास ही रहें और सदा उनके ध्यान में ही मग्न रहें। तब शिवजी ने नागराज को आशीर्वाद दिया और अंतर्ध्यान हो गए। नागराज तक्षक तब से महाकाल वन में वास करने लगे और आशीर्वाद स्वरूप वह हमेशा ही शिवजी के ध्यान में रहते हैं। जिस जगह नागराज तक्षक निवास करते हैं, उसी जगह आज ये नागचंद्रेश्वर मंदिर स्थित है। यह मंदिर उज्जैन के प्रसिद्ध महाकाल के मंदिर की ही तीसरी मंजिल पर स्थित है। इसी कारण नागराज तक्षक हमेशा शिवजी के सानिध्य में रहकर उनका ध्यान करते हैं। वर्षों से चली आ रही प्रथा के अनुसार नागराज तक्षक का यह मंदिर सिर्फ Nagpanchami के दिन ही खोला जाता है, जिस दिन नागराज अपने भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। इसके अलावा शेष समय नागराज के सम्मान में इस मंदिर के कपाट हमेशा बंद ही रहते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन नागराज तक्षक स्वयं इस मंदिर में उपस्थित रहते हैं। उज्जैन में बसे इस नागचंद्रेश्वर मंदिर में 11वीं शताब्दी की एक बेहद दिव्य प्रतिमा स्थित है। इस प्रतिमा में नाग आसन पर शिव पार्वती विराजमान हैं। आमतौर पर विष्णु भगवान शेष नाग की शैया पर विराजते हैं, लेकिन यह विश्व की एकमात्र ऐसी प्रतिमा है जहां महादेव शिव और पार्वती सर्प शैया पर विराजमान देखे जा सकते हैं। इस प्राचीन प्रतिमा में दशमुखी सर्प की छाया में शिव पार्वती के साथ ही गणेश जी भी इस सर्प शैया पर विराजमान हैं। प्रतिमा में शिव जी के गले और भुजाओं में भुजंग लिपटे हुए देखे जा सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि शिव जी की इस प्रतिमा को नेपाल से लाया गया था। नागराज तक्षक का यह मंदिर अति प्राचीन है। मान्यता के अनुसार परनाल राजा भोज ने एक हजार ईस्वी के लगभग इस मंदिर का निर्माण करवाया था। इसके बाद सिंधिया घराने के महाराज अनुज सिंधिया ने 1732 में फिर से इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। इस मंदिर में Nagpanchami के दिन भक्तों की भारी भीड़ लगती है। एक अनुमान के मुताबिक हर वर्ष Nagpanchami के दिन यहाँ लगभग दो लाख से भी अधिक लोग नागराज पर विराजे शिव परिवार के दर्शन करने आते हैं। ऐसा माना जाता है Nagpanchami के दिन इस मंदिर में दर्शन करने भर से ही व्यक्ति सभी प्रकार के सर्प दोषों से मुक्त हो जाता है। नागचंद्रेश्वर मंदिर के दर्शन के लिए एक दिन पहले ही रात्रि 12 बजे मंदिर के कपाट खोल दिए जाते हैं। दूसरे दिन Nagpanchami के दिन रात 12 बजे मंदिर में आरती और पूजन होने के बाद इस मंदिर के कपाट को फिर से बंद कर दिया जाता है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।